और दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बिता दें गर्भी को लेकर चुनावायोग ने बैठक की दरसल लूह के जोखिम को देखते हुए बैठक की गई और लोगों की दिकतों को लेकर यहां चर्चा की गई है देश के कुछ हिस्सों में सामाने से अधिक तापमान रह रहा है लूह के पूरवानुमान के मद्दे नजर चुनावायोग ने लूह के कारण होने वाले जोखिम को कम करने के उपायों पर चर्चा करने के लिए बैठक बुलाई है दरसल आगामी जो छे चर्ण के मतदान होने हैं इस दौरान भीशन गर्मी होगी तो ऐसे में चुनाव में बढ़ रही गर्मी को देखते हुए लोगों को दिक्कतों का सामना न करना पड़े इसके लिए कुछ चर्चा की गई अब चर्चा में क्या तै हुआ है क्या स्थित मैंने था तीवर तापमान रहेगा आगे आने वाले एलेक्शन में वोटिंग में ऐसी गर्मी रहेगी चुनाव आयोग ने क्या तै किया इससे बचाव के लिए या लोगों की साफ़दानी के लिए जी देखिए अभी चुनाव आयोग की बैठक तमाम स्टेक होलडर जो हैं तमाम राजियों के मौसम विभाग के बड़े अधिकारी उनके साथ अभी चुनाव आयोग की बैठक चल रही है चुकि आगामी चुनाव में गर्मी और जिस तरह तापमान बन रहा है जैसा भी आ माना जा सकता है कि उनकाव आयोग जबबत एक बना फैसला आने माले कुछ घंटों में ले सकता है कि जिस तरह से तापमान कई राजियों में बर रहे हैं लू लगाना जाई है उन समाम चीतों करने के लिए अधिहांतर नाव आयोग के तरह और अथरिक्त क्या कदम उठाया जाए ताकि जो मतदाता है, सुरक्षा कर्मी है या जो पिठाशीन अधिकारी है उनको दिकत अपना होने पाए यानि कि जादा से जादा मतदाता जो है इसको कुलिंग सेंटर सक फोच तक है और उसको गर्मियों से इजाब चुनाव आयोग कि सरा दिलाए उसको लेकर एक बड़ी चल्चा है मौसम भाग के बड़े अधिकारी यानि कि मौसम विबाग की जो डारेक्टर है वो भी इस चल्चा में शामिल है अभी तिलाल चुनाव आयोग की बैठक जो है वो चल रही है कि यह माना जा सकता है कि उस गंटों के बाद चुनाव आयोग इस बाबत एक उसी के बाद चुनाव आयोग ने इस कदम को लेकर एक गंभीर चल्चा के लिए तमाम जो बड़े स्टेक होल्डर से उनको इन्माइट किया था और आज इस बाबत एक बड़ी चल्चा की जा दिये तो यह माना जा सकता है कि फोड़ी देर में इस तोरे मामले में चुनाव बिल्कुल और चुकि सामाने तोर पर इतनी गर्मी होती है हर कोई कुछ ना कुछ उपाय अपनी उससे करता है लेकिन यहां पर जिम्मदारी चुनावाईों की सुशील इशलिये भी बढ़ जाती है क्योंकि चुनाव कराना है और जिस तरह से आप मतदान के रिकॉर्ड तो बड़ी चुनावाईों के लिए होगा लोगों को घरों से निकालना ही यूँ मुश्किल हो जाता है कई बार लेकिन अब देखना होगा कि चुनावाईों अगर इसके बारे में संगान ले रहा है तो वो क्या निरने लेता है क्या फैसले यहां पर ले जाते हैं बहुत और शुनावाईों